नमस्कार। आज का जो चैप्टर है वो है धातु एवं धातु कर्मा। ये टेंथ नवा चैप्टर है। इसके पहले हम लोग पहले चैप्टर से लेकर आठवें चैप्टर तक पूरा अध्ययन कर चुके हैं। आपका पूरा सिलेबस कवर होगी। सो आप पिछले अध्याय को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आठ अध्याय मिलेगा आपको। आठ अध्याय के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए तो सात अध्याय मिलेगा। ऐसे ऐसे बहुत सारे अध्याय मिलते जाएंगे आपको, है ना। या तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में बना होगा टेंथ क्लास, है ना, तो वहाँ से आपको कम्प्लीटली हर लेसन का टॉपिक्स आपको मिलेगा लाइन से, वो भी एकदम लाइन से, पहला अध्याय से लेकर पूरा आठ अध्याय तक। क्लियर है? तो आप और चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और पूरे वीडियो को स्किप करके मत देखिए, हम क्योंकि इससे दिक्कत होती है कि ये छोटी छोटी बात पहले समझना पड़ता है, है ना। वो समझ गए तो चैप्टर भी समझ आएगा। तो हम लोग शुरू करते हैं धातु एवं धातु कर्म। और आपको बता दूं कि धातु एवं धातु कर्म को पढ़ने से पहले हम लोग छोटी छोटी बातों से होकर निकलते ही जाएंगे और आपको बड़ी टॉपिक क्लियर हो जाएगा उसके बाद। तो पहला देखिए धातु क्या है। ये दस बार हम लोग बता चुके हैं धातु क्या है, धातु क्या है और धातु के परिभाषा। तो वे तत्व जो कि इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनात्मक आयन बनाता है या धन आयन बनाता है धातु कहलाते हैं, जैसे कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। जैसे कि सोडियम को देखिए, सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, ग्यारह होता है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे तो क्या निकलेगा कि दो आठ एक, एक इलेक्ट्रॉन, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन क्या करता है, देता है, मतलब देता है मतलब त्यागता है। तो तब क्या बनाएगा ये, आयनिक यौगिक बनाएगा, ठीक है। तो वे तत्व जो इलेक्ट्रॉन त्याग कर, ठीक है, धन आयन बनाते हैं धातु कहलाते हैं। ये सब जने इलेक्ट्रॉन त्यागते हैं। क्लियर हो गया आपको, धातु तो क्लियर हो गया। अब हम लोग चलते हैं धातु कर्म में। तो धातु कर्म जाने से पहले हम लोग धातु के कुछ भौतिक गुण के बारे में देखते हैं, है ना। तो धातु धातु के भौतिक गुण क्या है, देखिए कि धातुएं धात्विक ध्वनि उत्पन्न करते हैं। धात्विक ध्वनि का मतलब क्या होता है कि जो ध्वनि हम जो, जो ध्वनि है वो धातुओं से उत्पन्न होती है। जैसे कि टीन को हम लोग अगर टच करते हैं किसी लोहे के वस्तु से तो उसमें कुछ आवाज़ आती है, उसको बोलते हैं धात्विक ध्वनि, ठीक है। जैसे कि मिट्टी को हम लोग अगर किसी लोहे से उसको चोट करें तो ध्वनि आएगी क्या, नहीं आएगी। तो वो जिसमें ध्वनि आएगी वही क्या है, धातु है। कौन सी ध्वनि आनी चाहिए, धात्विक ध्वनि आनी चाहिए। तो धातुएं धात्विक ध्वनि उत्पन्न करती हैं। धातु में तन्यता पाई जाती है, तन्यता मतलब मुलायमता पाई जाती है, ठीक है। या तो हो सकता है कि कई कठोर भी होते हैं। धातुएं, तीसरा देखिए, धातुएं आघातवर्धनीय प्रदर्शित करती है। चौथा, सभी धातुएं सामान्यतः दाब और ताप पर अधिक ठोस होते हैं, ठीक है। सामान्यतः दाब और ताप पर अधिक ठोस होते हैं, मतलब क्या होता है कि अगर सामान्य ताप और दाब रहेगा तो वो ठोस अवस्था में ही रहेंगे, ठीक है। अगर दाब और ताप बढ़ा दिया जाए तो द्रव्य, द्रव अवस्था में भी आ सकते हैं, द्रव्य नहीं द्रव अवस्था में भी आ सकते हैं, ठीक है। पांचवा, विद्युत धातु में विद्युत और उष्मा के सुचालक होते हैं। ये तो क्लियर है आपको कि धातुएं होती है उसमें विद्युत क्या होती है, सुचालक होती है, प्रवाहित होती है, है ना। इसके गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं, उच्च होते हैं मतलब देरी से ही गलते हैं, ठीक है, याद रखना, उल्टा हो जाता है ये। तो ये पहला टॉपिक क्लियर हो गई आपको, एकदम सिंपल से टॉपिक है, है ना। नौ अध्याय हम लोग सबसे मेन टॉपिक चलेंगे धातु कर्म में। तो धातु कर्म के लिए आपको छोटी छोटी बात पहले जानना पड़ेगा। तो आगे कुछ एक और टॉपिक आती है, सक्रियता श्रेणी क्या है। सक्रियता श्रेणी क्या है? तो वे धातु जो किसी अन्य धातु को उसके लवण से, लवण के विलयन से विस्थापित करता है, है ना। वे धातु जो किसी अन्य धातु को उसके लवण के लवण के विलयन से विस्थापित करता है, अधिक सक्रिय धातु कहलाती है, अधिक सक्रिय धातु कहलाती है। चलिए अब आप देखते हैं सक्रियता श्रेणी के आधार पर हम लोग देखते आते हैं, है ना। आगे मैं बताऊंगा सक्रियता श्रेणी के आधार पर कौन सबसे ज़्यादा सक्रिय है, कौन कम सक्रिय है, ऐसे करके, ठीक है। तो वे धातु जो कि किसी अन्य धातु, माने ये एक धातु है और ये अन्य धातु है, ठीक है, अन्य धातु है, उसका दो एक दो धातु दो तत्व मिलकर क्या बनाता है, यौगिक बनाता है। मतलब एक प्रकार से क्या बना है, लवण, क्या बना है, लवण, ठीक है। तो वे धातु, ये धातु जो किसी अन्य धातु को, अन्य धातु को, ये पर एक धातु है जो कि किसी अन्य, ये धातु है मतलब तत्व है, और ये तत्व किसी दूसरे तत्व से मिलकर क्या बना है, यौगिक मतलब लवण बना है। मतलब ये एक एक्चुअली में ये दोनों मिलाकर क्या बन गया है, लवण, है ना। तो वे धातु जो किसी अन्य धातु को उसके लवण के विलयन से, ये लवण है, उस लवण के विलयन से विस्थापित करता है, अधिक सक्रिय धातु कहलाता है। मतलब ये अधिक सक्रिय धातु, यदि यदि इस तत्व को इसके अन्य तत्व के साथ जुड़ा हुआ है ना, इस तत्व को यदि ये तत्व, ये तत्व इस तत्व को अगर अलग करता है तो ज़्यादा सक्रिय ये है, ठीक है, सक्रिय धातु कहलाती है। धातुओं को उनकी सक्रियता के घटते क्रम में, धातु को उनके सक्रियता के घटते क्रम में, ठीक है, सबसे सक्रिय कौन है, उसके बाद कम सक्रिय कौन है, उसके बाद और कम सक्रिय कौन है, ठीक है। तो धातुओं को उनके सक्रियता के घटते क्रम में रखने पर जो श्रेणी प्राप्त होती है उसे सक्रियता श्रेणी कहते हैं, ठीक है। तो सक्रियता श्रेणी में हम लोग चलते हैं। चलिए, श्रेणी को तो दिखाना पॉसिबल नहीं हो पाएगा पूरे श्रेणी को, तो मैं पहले बता देता हूँ कि सबसे सक्रिय धातु आता है लिथियम आता है, लिथियम के नीचे आता है पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ठीक है। ये, ये सबसे सक्रिय इसलिए होता है, बता देता हूँ क्योंकि इसकी संयोजकता एक होती है, इनकी संयोजकता भी एक होती है, इनकी संयोजकता भी क्या होती है, एक। तो जिसका संयोजकता एक होती है सबसे सक्रिय होता है, उसके उससे कम सक्रिय कौन आता है, कैल्शियम। कैल्शियम की संयोजकता दो, है ना। मैग्नीशियम की संयोजकता कितना होती है, दो, ठीक है। इस तरह से ये, ये सक्रियता श्रेणी के क्रम, घटते क्रम, ठीक है, ये सबसे सक्रिय, उसके बाद ये ऐसा मत समझना कि एक के बाद दो आ रहा है, मतलब दो के बाद तीन आएगा, तो बढ़ते, जैसे कि मैग्नीशियम के बाद आ जाएगा आपका एल्यूमिनियम आ जाएगा, एल्यूमिनियम का होता है तीन, तो ये बढ़ते क्रम ऐसा मत बोलना, ठीक है। ये अंकों का बढ़ते क्रम है, जबकि सक्रियता के घटते क्रम है, ये सबसे ज़्यादा सक्रिय, उससे कम सक्रिय ये दोनों, उसके बाद उससे और कम सक्रिय ये। तो सक्रियता श्रेणी का मतलब क्या हुआ कि धातुओं को उनकी सक्रियता के घटते क्रम में रखने पर जो श्रेणी प्राप्त होती है उसे सक्रियता श्रेणी कहते हैं। ये सक्रियता श्रेणी हो गया, ठीक है। और जाएंगे तो जिंक आएगा, क्रोमियम आएगा और नीचे होते जाएंगे। तो इतना उदाहरण आपके लिए काफ़ी है, है ना। चलिए यहाँ पर एक क्वेश्चन आया है, यहाँ पर एक क्वेश्चन आया है कि लगभग सत्रह धातुओं में सबसे अधिक तथा सबसे कम सक्रिय धातु कौन है, है ना। तो सत्रह मतलब मैं केवल कितना बताया हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः ही बताया हूँ, है ना। तो ऐसे और जाएंगे तो लिथियम होते होते जाएगा, यहाँ पर बताता हूँ एल्यूमिनियम हो जाएगा, एल्यूमिनियम का जिंक, क्रोमियम, आयरन, टीन, लोहा, hydrogen, copper, mercury, silver, gold, platinum, इतना सब आएगा। तो सबको तो लिख नहीं पाऊंगा मैं, है ना। तो कुल सत्रह तत्व होते हैं अधिकतर सक्रियता श्रेणी में। तो सबसे ज़्यादा सक्रिय कौन है और सबसे कम सक्रिय कौन है, लगभग सत्रह धातुओं में, है नहीं, लगभग सत्रह धातुओं में, ठीक है। तो सबसे लगभग सत्रह धातुओं में सबसे अधिक सक्रिय धातु लिथियम है, क्योंकि इसका सबसे शुरू में आता है, तथा सबसे कम सक्रिय धातु प्लेटिनियम है, ठीक है, पीटी प्लेटिनम है ये, ठीक है, सत्रहवां नंबर में आएगा ये, क्लियर हो गया। ये परमाणु क्रमांक के आधार पर नहीं है ना, याद रखना आप लोग, ठीक है, परमाणु क्रमांक के आधार पर नहीं है ये सत्रहवां नंबर, ठीक है। सत्रह में तो क्लोरीन आता है, आप जानते हो, तो ये परमाणु क्रमांक के आधार पर नहीं, ये सक्रियता श्रेणी के आधार पर है, ठीक है। चलिए आगे का पॉइंट आता है धातुओं का वायु से क्रिया। अगर धातु वायु से क्रिया करती है तो क्या आता है, तो आपको बता दूं कि हम लोग धातुओं का भौतिक गुण पढ़ रहे हैं, पढ़ चुके हैं। उसके बाद हम लोग सक्रियता श्रेणी, उसके बाद हम लोग पढ़ रहे हैं धातुओं के कुछ रासायनिक गुण, है ना। तो रासायनिक गुण अभी क्लियर नहीं करेंगे, है ना। तो यहाँ नॉर्मल गुण देखिए धातुओं का वायु से क्रिया। तो सक्रिय धातु जैसे कि सोडियम, लिथियम, पोटेशियम ऑक्सीजन से शीघ्रता से क्रिया करता है तथा उसे खुले में रखने पर हवा खुले में रखने पर हवा की ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ऑक्साइड बनाती है। जैसे कोई भी धातु लेते हैं, जैसे सोडियम है, सोडियम ऑक्सीजन से कहते हैं सोडियम, ठीक है, ये ऑक्साइड बना रही है। और ये सोडियम है, ये एच टू से क्रिया करती है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बना रही है। मतलब क्या होता है कि ऑक्साइड बनाती है, है ना, क्या बनाती है, ऑक्साइड। दूसरा आता है धातुओं का जल से अभिक्रिया। धातु जल से अभिक्रिया करती है तो क्या होती है बता रहा हूँ कि अभिक्रियाशील धातु जैसे सोडियम है, पोटेशियम, लिथियम है, जल से अभिक्रिया करता है तो धात्विक ऑक्साइड बनाता है, है ना, तथा हाइड्रोजन गैस और अत्यधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। तो देखिए सोडियम है, जल से क्रिया करता है, वहाँ जाए जल से अभिक्रिया ना धातुओं का, तो ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, है ना, धात्विक हाइड्रोक्साइड बनाया है, बोला, बोला जा रहा है ना। क्वेश्चन ये आ सकता है कि यदि धातु जल से अभिक्रिया करता है तो क्या बनाती है, ठीक है। तो अत्यधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाया और ये हाइड्रोजन बना दिया और ऊष्मा बना दिया, ठीक है, मतलब ऊष्मा उत्पन्न हो गई, है ना। धातुओं के अम्ल से अभिक्रिया, यदि अम्ल से अभिक्रिया करते क्या करते हैं, तो धातु अम्ल से अभिक्रिया का संगत लवण बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं। तो इसको मैं बताता हूँ, इसको धातु देखिए ये जेड एन धातु है और ये अम्ल से क्रिया करता है तो ये क्या बना देता है, जिंक क्लोराइड बना देता है। क्लो-, क्लोरीन होगा मतलब क्या हो गया, लवण हो गया, प्लस एच टू और ऊर्जा मुक्त होती है। क्लियर हो गया कि धातु अम्ल से क्रिया का संगत लवण एवं हाइड्रोजन गैस मुक्त करती है। ये संगत लवण बना दिया, हाइड्रोजन गैस मुक्त कर दिया। क्लियर होगी। यही पास एक प्रश्न आती है, ठीक है, कि हवा में, हवा में खुला, सॉरी किसको, अ, हवा में खुला छोड़ने पर धातुओं को चमक कम क्यों हो जाता है। तो इसका उत्तर दिया गया है कि हवा में खुला छोड़ने पर धातु हवा में उपस्थित ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ऑक्साइड बनाती है, अतः धातु के ऊपर ऑक्साइड के परत चढ़ बनती है, जिसके कारण धातुओं की चमक कम हो जाती है। इसको देख लेना। हाँ, दूसरा प्रश्न है वही पास कि सोना और एल्यूमिनियम का ही प्रयोग का उपयोग गहने बनाने में क्यों किया जाता है। इसका उत्तर यहाँ पर दिया गया है, इसको देख लीजिए, फट से लिख लीजिए, है ना। और, और तीसरा क्वेश्चन आता है कि लेड, लेड का, लेड मैग्नीशियम एंड एल्यूमिनियम का ऑक्सीजन से क्रिया। तो लेड का देखिए, लेड का ऑक्सीजन से क्रिया, मैग्नीशियम का ऑक्सीजन से क्रिया और एल्यूमिनियम का ऑक्सीजन से क्रिया, तीनों क्रिया करवा दी है, है ना। क्लियर कर, ये तीन प्रश्न क्लियर होगा आपका। एक क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि सोडियम को मिट्टी तेल में डुबाकर क्यों रखा जाता है। तो देख लीजिए इसको, जल्दी से स्क्रीनशॉट वगैरह ले और लिख लीजिए, क्योंकि मैं समझाने के लिए इसके लिए टाइम नहीं है मेरे पास, है ना। मेरे पास नहीं, आप सबके लिए, आप सबके पास भी नहीं है। चलिए आगे का टॉपिक है अम्लराज। ये क्वेश्चन ही अम्लराज है, अम्लराज हमारा टॉपिक में आएगा, ठीक है। बीच में पुस्तक में क्योंकि ना हर टॉपिक को बीच बीच में दिया रहता है। तो अम्लराज का एक भाग सांद्र नाइट्रिक अम्ल, ठीक है, अम्लराज का, अम्लराज का एक भाग, ठीक है, अम्लराज का एक भाग सांद्र नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री लिखना है, तथा तीन भाग सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल का बना होता है। यह केवल सोना के साथ क्रिया करता है। तो यह होता है सोना के साथ क्रिया करता है, तो कुछ क्वेश्चन आता है तो अम्लराज के साथ क्रिया करता है। खनिज क्या है? भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला ठोस अकार्बनिक पदार्थ जिसका रासायनिक संगठन निश्चित होता है और इसके भौतिक गुणों का अनुमान लगाया जा सकता है, खनिज कहलाता है। धातुओं का आकर्षण खनिज से ही किया जाता है। क्लियर कर लीजिए। आगे हमारा पॉइंट है वो है धातुओं की प्राप्ति, है ना, कि धातु है वो भूपर्पटी पर कितनी मात्रा में उपलब्ध होती है। तो ये आपके याद करने का, ये समझाने का नहीं है, है ना, कि तत्व सोना है कितने मात्रा में छः हज़ार ईसा पूर्व प्राप्ति हुई थी, है ना। तो यह कितने मात्रा में पाया जाता है, zero point zero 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 three one percent, ठीक है। ये सब आप देख लीजिए और पुस्तक से लिख लीजिए, या तो यहाँ से लिख लीजिए, ये स्क्रीनशॉट कर लीजिए। आयरन कितना ईसा पूर्व खोजा गया था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। अब हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है धातुओं के अयस्क। तो अयस्क का प्रकार क्या है और लोहे के तीन अयस्क के नाम लिखिए, इसके तीन अयस्क के नाम, ऐसे ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो मैंने यहाँ पर कितने कितने लिखा है उसको देख लिए। पहला तो आपके पास है ऑक्साइड, ठीक है, लोहे लोहे के बारे में चलते हैं हम लोग। अयस्क का नाम देखिए, ये हेमेटाइट है, ये मैग्नेटाइट है, ये बॉक्साइड है, ये कैसीटेराइट है, ठीक है, ये ऑक्साइड है ना, अयस्क का प्रकार ऑक्साइड है ना। जैसे कि लोहे का ऑक्साइड क्या है, ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है ना। जैसे कि अयस्क का सूत्र देखते हैं तो आयरन ऑक्साइड है ना, ठीक है, आयरन में ही ये एल्यूमिनियम है, ठीक है, ये है ना टीन के साथ क्रिया करेगी। आगे था कार्बोनेट का, तो डोलोमाइट, लाइमस्टोन, कैलामाइट, ठीक है, उसका सल्फाइड का है iron pyrite, copper pyrites, sulphate का है जिप्सम, ठीक है, कॉपर सल्फेट का है ना ये। तो ये अयस्क है, अयस्क के नाम है और अयस्क का सूत्र है, ठीक है, इसको याद कर लीजिए आप लोग, है ना। तो इस तरह से ये पहला पार्ट क्लियर हो गई है। और दूसरा पार्ट हम लोग चलेंगे धातु कर्म में। ये केवल धातुओं के बारे में बताइए। अब हम लोग चलेंगे धातु कर्म में।